This video is brought to you by Splice. है मजबूत रहे अटूट।
तेरा आना तो एक बहाना था, मेरे घर को जो सजाना था। स्प्लाइस प्लाई बोर्ड एंड डोर्स, हम दरवाजे ही नहीं रिश्ते भी मजबूत बनाते हैं।
एक नेत्री जिसे कभी देश के प्रधानमंत्री रहे पीवी नरसिंह राव ने लोकतंत्र का चमत्कार यानी मिरेकल ऑफ डेमोक्रेसी कहा था, जिसने सियासी रूप से देश के सबसे ताकतवर सूबे Uttar Pradesh की सियासत के तमाम स्थापित समीकरणों को उलट-पुलट कर रख दिया। देश की राजनीति में दलित चेतना के नए युग का सूत्रपात किया। चार बार Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री रहीं। वो अब पैंसठ बरस की हो चुकी हैं। नाम है मायावती। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Bahujan samaj party की अध्यक्ष मायावती की, जिनका 15 जनवरी को जन्मदिन होता है। मायावती अभी राजनीति में सक्रिय हैं, लेकिन जब जब ये सवाल उठता रहता है कि उनका सियासी वारिस कौन होगा, नेतृत्व की अगली पीढ़ी का ये सवाल सिर्फ मायावती पर ही नहीं बल्कि नीतीश कुमार, नवीन पटनायक और ममता बनर्जी पर भी लागू होता है। लेकिन चूंकि आज मायावती का जन्मदिन है, इसलिए हम मायावती और Bahujan samaj party के भावी नेतृत्व पर ही फोकस करेंगे। बड़ी शिद्दत से Kanshiram ने इस पार्टी को बनाया, संवारा और देश के सबसे बड़े सूबे की सत्ता तक पहुंचाया। यह Kanshiram की दूरदर्शिता का ही कमाल था कि आज़ादी के बाद देश ने मायावती के रूप में पहली बार इतने बड़े स्तर पर दलित महिला का नेतृत्व देखा। तो आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से लोग हैं जिन्हें बसपा के भावी नेतृत्वकर्ता के रूप में देखा गया था या देखा जा रहा है। पहला नाम RK Chaudhari. RK Chaudhari बसपा के पुराने नेताओं में से एक रहे हैं। कई बार लखनऊ के पास की मोहनलालगंज विधानसभा सीट का प्रतिनिधित्व किया है। वो मायावती की पहली कैबिनेट के सदस्य रहे। शुरू में उन्हें मायावती के सबसे विश्वस्त सहयोगी पाया जाता था। इसी कारण गाहे बगाहे मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर भी उनका नाम लिया गया है। लेकिन इन सब अटकलों पर 2002 में तब विराम लग गया जब RK Chaudhari को बसपा से निष्कासित कर दिया गया। हालांकि बाद में वो पार्टी में लौटे, लेकिन जून 2016 में ये कहते हुए पार्टी छोड़ दी कि बसपा में टिकटों की खरीद फरोख्त होती है। फिलहाल RK Chaudhari कांग्रेस में है। दूसरा नाम Swami prasad maurya का। Swami prasad maurya को भी कभी मायावती के बाद बसपा में नंबर 2 माना जाता था। इस हैसियत से उन्हें भी एक दौर में मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर देखा गया। Swami prasad maurya पूर्वी Uttar Pradesh की पडरौना सीट से 5 बार विधायक रहे। मायावती की सरकारों में मंत्री रहे। वो बसपा दल के नेता और उस हैसियत से विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे, लेकिन धीरे-धीरे पार्टी में किनारे किए जाने लगे। पार्टी में उनकी अपनी उपेक्षा से आहत Swami prasad maurya ने जून 2016 में पार्टी छोड़ दी। पार्टी छोड़ते वक्त उन्होंने RK Chaudhari की तरह ही पार्टी नेतृत्व पर टिकटों की खरीद फरोख्त का आरोप लगाया था। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी में हैं और Uttar Pradesh सरकार में मंत्री भी हैं। तीसरा नाम Raja ram. Raja ram का नाम भी मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर लिया गया। Raja ram आजमगढ़ के रहने वाले हैं। मायावती आजमगढ़ के पास की अकबरपुर संसदीय सीट से सांसद हुआ करती थीं। अक्सर उस इलाके का दौरा किया करती थीं। इसी दौरान उनकी नज़र पार्टी के कार्यकर्ता और लॉ ग्रेजुएट Raja ram पर पड़ी। इसके बाद Raja ram का सियासी कद बहुत तेजी से बढ़ने लगा। जल्दी ही उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया। वो पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी बना दिए गए।
मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर उनका नाम उभरने की कहानी बड़ी दिलचस्प है। वाकया 2008 का है। मायावती पूर्ण बहुमत के साथ Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री थीं। 9 अगस्त 2008 को लखनऊ में बसपा का राष्ट्रीय सम्मेलन हो रहा था। इस सम्मेलन में मायावती ने एक ऐलान किया, कहा, मैंने अपना उत्तराधिकारी चुन लिया है। इसके बारे में पार्टी के दो वरिष्ठ नेताओं को सील बंद लिफाफे में उस व्यक्ति का नाम देकर सूचित भी कर दिया गया। मेरा उत्तराधिकारी दलित समाज से है और उम्र में मुझसे 18-20 साल छोटा है। हालांकि मायावती ने उन दो नेताओं का नाम कभी नहीं बताया जिन्हें उन्होंने वो सील बंद लिफाफा सौंपा था, लेकिन लोगों की नजरें Raja Ram की ओर जाने लगी, जो उस वक्त बसपा के उपाध्यक्ष और राज्यसभा सांसद होने के साथ साथ मध्य प्रदेश में पार्टी के प्रभारी भी थे। साथ ही वो मायावती द्वारा दिए गए तमाम संकेतों के अनुकूल भी लग रहे थे। लेकिन समय का पहिया घूमने में वक्त नहीं लगता। धीरे धीरे Raja Ram पार्टी में किनारे होते चले गए। आजकल वो राजनीतिक चर्चाओं से एकदम गायब हैं। अगला नाम है Anand Kumar का। Anand Kumar मायावती के भाई हैं, उनके बहुत करीबी भी हैं, क्योंकि कई राजनीतिक दलों में परिवार के सदस्यों को ही विरासत सौंपने की परंपरा है, इसलिए यह अनुमान लगाया गया है कि Anand Kumar मायावती के उत्तराधिकारी हो सकते हैं। लेकिन बाद के दिनों में उन पर मायावती के मुख्यमंत्रित्व काल के दौरान के कई कथित वित्तीय अपराध के मुकदमे चलने लगे। बेनामी संपत्ति अर्जित करने के कई मामले सामने आए। इसके बाद उनका नाम मायावती के संभावित उत्तराधिकारियों की लिस्ट से बाहर जाने लगा। पांचवा और अंतिम नाम है Aakash Anand का। Aakash Anand मायावती के भाई Anand Kumar के बेटे हैं, यानी मायावती के भतीजे हैं। उन्होंने ब्रिटेन से एमबीए कर रखा है। 2019 के लोकसभा चुनाव में मायावती ने चुनावी दौरे में उन्हें अपने साथ घुमाया भी था। आकाश टेक सेवी माने जाते हैं। उनके बारे में आम धारणा ये है कि वो अपने टेक्नोलॉजी प्रेम के कारण नई पीढ़ी से जुड़ने में सक्षम हैं। पिछले चुनाव में उन्होंने पार्टी की तरफ से सोशल मीडिया से संबंधित कुछ जिम्मेदारियां भी संभाली थीं। तब से राजनीतिक हलकों में ये धारणा बनने लगी है कि Aakash Anand मायावती के संभावित राजनीतिक वारिस हो सकते हैं। इन सब के अलावा कभी satish chandra mishra और nasimuddin siddiqui का नाम भी मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर लिया जाता था, लेकिन 2008 में मायावती के दलित समाज से अपना उत्तराधिकारी चुनने वाले बयान के बाद इन दोनों नामों की चर्चा पर विराम लग गया। इस मामले पर हमने GB Pant institute of social science के प्रोफेसर बद्री नारायण से बात की। उन्होंने कहा कि बसपा में मायावती के बाद कौन, ये सवाल अब नियमित तौर पर चर्चा में आएगा, क्योंकि मायावती उम्र के उस मुकाम पर पहुंच गई हैं जहां से अगले कुछ सालों में उन्हें फ्यूचर के लीडरशिप को ग्रूम करना होगा। पहले जिन लोगों की चर्चा मायावती के उत्तराधिकारी के तौर पर होती थी, जैसे RK Chaudhari, Raja Ram, Swami Prasad Maurya आदि, वे सब बसपा छोड़कर दूसरी पार्टियों में चले गए। उसके बाद उनके भाई आनंद और भतीजे आकाश की भी चर्चा हुई। भतीजे आकाश को तो उन्होंने बड़े जोर शोर से लॉन्च भी किया था। पिछले चुनाव में पार्टी की कई जिम्मेदारियां भी सौंपी थी, लेकिन चुनाव के बाद उनकी राजनीतिक सक्रियता ना के बराबर है, जबकि पॉलिटिक्स एक फुल टाइम वर्क है। उन्होंने कहा, मुझे मायावती के बाद दो राजनीतिक संभावनाएं दिखाई पड़ती हैं। पहली, Uttar Pradesh और देश की दलित राजनीति बिखर सकती है, क्योंकि फिर मायावती के कद का कोई दलित नेता उभर पाएगा, इसमें संदेह है। दूसरा, मायावती के बाद के दौर में भी दलित राजनीति में शून्य के साथ साथ अवसर भी बनेगा, क्योंकि मायावती के राजनीतिक कद के कारण कोई दूसरा दलित नेता उभर नहीं पा रहा है, इसलिए भविष्य में नया दलित नेतृत्व विकसित होने की संभावना भी बनेगी। खैर, भविष्य में जो भी हो, लेकिन समय का पहिया जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, मायावती के उत्तराधिकारी और उसकी संभावित राजनीतिक क्षमता के बारे में लोगों की दिलचस्पी बढ़ेगी। आपको कौन सही लगता है इन नामों में से, या कौन हो सकता है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बाकी देखते रहिए दी lallantop.